वेरी वेरी गुड इवनिंग टू आल अफ यू तो डियर इस्टुडेंट आज की क्लासिस में हम लोग टेबल देखना सिखेंगे क्योंकि आपके से चल रहा है उसको आगे आप कोई भी कोशें अटेम्ट करते हैं तो इसके लिए आपको लोग टेबल की रिक्वार्मेंट हो होगी तो बार-बार मैं जब लोग को सॉल्व करूँगा तो वहाँ पर आपके लिए डाउट एक कन्फिशन क्रीट होगा कि सर लोग टेबल देखते कैसे हैं तो फरस्ट अफॉल बचे लोग टेबल आपके पास में आपके एक्जाम में आपको टीचर प्रोवाइड करवा तो यहां पर आते हैं सबसे पहले मैं ब्लुकुल हर चीज के उपर ब्लुकुल पॉइंट बताऊंगा लॉग टेबल में क्या क्या पॉसिलिटी जब सकती है उसे कैसे देखना है सबसे पहले यह आप देख पा रहे हैं आपके स्क्रीन पर क्या डिजिट्स आपको नज़र देखना है कि लॉग टेबल में फरस्ट अफॉल आप जो इस कॉलम को देख रहे हो इस कॉलम को देख रहे हो आप यह आपका में कॉलम है यह आपका में कॉलम है जो आपके बाहर की साइड में यह वाला पूरा सेग्मेट यह में कॉलम है ठीक है बच्चे और यह आपका डि पर को पीन पाश mo खुंद को दीए बार ये वालग कर देता हूं इक एबचे Бच्च जिसको इना इंट कर सो आर ऑर और ये वालग कर देता हूं इसे यह पार्ट आपको नजर आ रहा है तो पूरे कॉलम को मैंने क्या किया पूरे टेबल को आपको ये एक्जाम में प्रोवाइड करवाएंगे पूरे टेबल को 3 पास में डिवाइड कर दिया जिसको हम इसको मेन कोलम कहते है 1st and 2nd difference अब आप लोग 1, 2, 5, 7 की अब लोग की इंपोर्डेंस का है मैं आपको वह भी पास समझाऊंगा जैसे for example मैं example लेता हूँ आपके पास में है कि 5 raise to power 2 by 9 अब आप 5 की power 2 by 9 आप solve नहीं कर पा रहे हो तो यहाँ पर इसके power को जिसको आप solve नहीं कर पा रहे हो वहाँ पर आप ल लगाएं वो बोड साइड लेंगे लोग तो लोग लेने से क्या होता है power आपका नीचे आ जाता है तो लोग 5 हो जागा पावर नीचे आ जाएगा अब आपको लोग 5 solve करना आपको तबी तो आप solve कर पाओगे बच्चे इस यहाँ पर आपको लोग का use होगा तो आज फिला किसन पहले आपको क्या करना होगा इस में से पहले दो डीजिक पर फोकस करेंगे इस फ़र्स टू डिजिक पर इसके बच्चे शुज माहें आपको मुआ कि उसके बाद आपको आपके पास पर क्या है 5 है ना उसके बाद आपके पास पर फाइव है इसको आप difference वाले कॉलम में देखोगे तो आपके पास पर 12 इसी row में रहना है आपको यहीं पर रहना है आपको और फाईव नमघ पे धानक में 0 से start होता है 1, 2, 3, 4, 5 मत कर देना, जिरो से start होता तो, 5 नमर पे, इसी में रहना है आपको, और 5, this one, तो यह क्या value आई इसकी, इसकी आपके आतने value आई, 0, 9, 6, 9, ठीक है, अब आपके पास में एक figure क्या बचा, आपके पास में एक figure बचा, 7, last wallet is it, ठीक है, यह आपको main difference में देखना है, तो 7, इसी line में ही रहना है आपको, इसी line में रखना है, और mean difference में जाना है, ठीक है बच्चे, तो mean difference में यह क्या है आपका, mean difference में आपके पास में यह आया, 24, ठीक है, तो बस जो यह 24 है न, इसको आपको नीचे लिखना है, और इसमें add कर देना है, तो 13, आपके पास में 1, 990 ठीक है बच्चे? खीर है? यह स्वाज में आया है क्या है? कैसे देखते पता लगा आपको? अभी complete नहीं हुआ अब देखो आप बच्चे सबसे पहले कि कितने डिजिट पे काम कर रहे थे आप कितने डिजिट पे काम कर रहे थे आप आप चार डिजिट पे काम कर रहे थे, तो बच्चे यह 3, ख्लेरे बच्चे, आप क्या करोगे, इसके आगे इस पॉइंट लगा करके, और यह आप 3 यूज़ करोगे, सब्सक्राइए आपको, ख्लेरे, कोई डाउट, तो यह आपके पास में लॉग 1257 की वैल्लिव आ गई, चलो यह कोशिन आप करके दिखाऊगी, एक आप ट्राइ करो, मैं फिर से इसको रिपीट करूँगा, हाँ जी बच्चे, अब, लॉग का यूज़ आपके, स्टैट्स में जमेटरी मीन में होता है, और मैस में मैथमेटिक्स और फाइनिस में होता है, इसलिए आपके टेबल आपके रहता है, और आपके पास में मैस में भी आपके पास में बुक जो है, इसे दोनों के लिए मैं डिटरी है सिखना, चलो इसको जल्दी से करके आप कमेंट करें, चल्दी फास्ट करें, कुल जाओं है, बच्छे पुछे क्लास 30 मिनिट से क्लास ज्यादा लंबी होती है, लेकिन जो बच्छे को मैं कोशिन करने के लिए देता हूँ, वो सब मैं रिकाड़ी इडिक से अडिड कर देता हूँ, कार्ड देता हूँ, तो अगर आ आप लाइब क्लास में देखेंगे तो ज़्यादा डिरेशनी क्लासिस होती हैं आपकी तो उसमें जो जैसे कि मैं आप से बात कर रहा हूं या फिर वो चीजें वो टाइम जिसमें कि आप कोशिन अटेम्ट कर रहे हैं वो सारे टाइम हम काड़ देते हैं इसलिए जो रिकोड़ी क्लासिस की टाइमिंग कम जाती ह नॉर्मल क्याल्कुलेटर ही आपके एक्जाम में आलाव होता है तो आप ऐससे क्याल को लेके नहीं जा सकते हैं छीक है एक बच्चे ना आशर कर दिया मैं सॉल्ल कर रहा हूं सामें देखिए अब आपके पास में next question में क्या है log आपके पास में डिजिट 1771 ठीक है तो first of all आप क्या करें फर्स टू डिजिट को ले लें आप 17 तो मार्क कर लीजिए इसको अब आपका difference क्या है 7 तो 7 पे आप आएंगे इस पे जीरो वन टू थ्री फोर फाइप सिक्स सेवन इस वन टू फोर एट जीरो टू फोर एट जीरो ठीक है बच्चे एंड उसके बाद अगर आप देखते हैं तो आपके पास में डिफ है वन है तो इसी पाएंगे और वन पाएंगे इस सिदा बन से स्टार्ट होगा आपका तो वन पे क्या आपका टू है तो यहां पर नीचे टू लिख किसमें एड कर देंगे तो टू फोर एट टू डन डिजिट कितने हैं बच्चे बताएं जारा यहां पर फोर डिजिट है इसमें से वन माइनस कर दें आप तो आपके पास में कितने डिजिट हो गया है कितने बच्चे का को तीन तो बस इससे पॉइंट लगा करके इससे पहले आपको थ्री ले लेना है यह काम आपका एक एक्स्ट्रा काम आ जाता है मैं अलग कलर से और बास फिर आपका आंसर आपके सामया है तो इसका करेक्ट आंसर क्या है बच्चे 3.282 3.2482 ठीक है 2482 वेरी गुड सही आंसर है नेक्ट कोश्चन देखें चलो अब तो फोर डिजिट वाले को आपको देखना आ गया है ख्लेर है बच्चे अब मैं आपको थ्री डिजिट में आपको लोग वैल्लु कैसे देखते हैं वो बता रहा हूं आपको जैसे यह देखें यहां पर आप पूरा एक पेज़ देखो बच्चे तीन कोश्चन है एक मैं करवा देता हूं बाकिए के दो आप प्राई करेंगे जिसने यहां पर आप देखेंगे तो आपके पास में क्या है वन टू थ्री तो वैसे ही देखेंगे सबसे पहले में कॉला में फ़र्स टू डिजिट देखेंगे आप तो ट्वेल्व आपके पास से मची यह उसके बाद आपका डिफरेंस में आपएक निदी नहीं है ये तो ओर भी आसान हो गया वो लेने की जोड़ती नहीं है बसो सिंपल कितने कीगें बशाने हैं यहां पे यहां प्र पर ट्री डिजिट से है barriers अ कि क्या करना है आपको यह एडिशनल वर्क होता है आपका पॉइंट लगाकर के टू आप लिग दे यह आपका फैनल अंसर है सब्सक्राइब आ गया क्लियर है अब जारा नेक्स्ट टू कुशिन आप ट्राइब करूँ करूँ कि यह क्लासिस दोनों के लिए बिजनस मैंस और स्टैटिस्टिस के लिए दोनों में ही लोग टिबल देखना आना चाहिए कि ड़न बच्चों चलिए देखिए ज़रा है कि तो दोनों बच्चों रांसर कर दिया है देखिए यहां पर आपके पास ने बच्चे वैल्यू है वन सिक्स एट ठीक है तो फर्स्ट और फोल पहले दो डिजिट्स आप अपने देखिए इसको आप में कॉलम में देखिए इसके बाद आप डिफरेंस कॉलम में देखिए एट को जिरो वन टू थी फॉर फाइट डबल टू फाइट थ्री बस डबल टू फाइट थ्री ठेक है बच्चे अब यहां पर आपको आफसर्व करना है कितने डिजिट्स हैं यहां पर फ्री डिजिट्स हैं तो इसमें से आप क्या करें माइनेस बन तो क्या बचेगा टू तो बस इस टू को आगे रखते हैं और यह आपका तो टू पॉइंट टू टू फाइब थ्री ठेक है बच्चे अब नेक्स्ट कोश्टेरा देखते हैं 132 का तो आपको यह 13 में कॉलम में देखने हैं आपको और 13 में क्या देखने हैं है तो देखना है तो 0, 1, 2, 1, 2, 6, 1, 2, 0, 6, and 3 digit है तो इसमें से एक माइनेस कर देंगे, digits कितने हैं बच्चे, 3 digit है, इसमें से एक माइनेस कर देंगे, तो 2 बचेएगा, आप क्या करें, यह आपके पास में क्या है, 18 है न, लेकिन आपको कम से कम, at least आपके 3 digits तो होने ही चाहिए लोग टेबल देखने के लिए, क्योंकि आपके 1st 2 digits से तो सिरफ आपको आपका मेन कॉलम पता लगता है, वैल्यू पता नहीं लगती न, 4 digits से तो आपको सब कुछ आप देखते हैं, but 3 digits एटलीस होना चाहिए, 2 digits से आपको निकालना पड़े, तो एक काम कर लो, आप पॉइंट लगा करके 0 ले लो, इसको 3 digits में आप इसको ट्रांसफर करतो, क्लेरे बच्चे, अब बस आप पॉइंट को बिलकुल ही अवोइड गरे चलें, बिलकुल अवोइड गरे चलेंगे, पॉइंट को, तो आप यहां पर आप इसको क्या चैन्सिटर करेंगे, यह आपके पास में यह देखो, छीक है, आपको बिस लिए किसका लोग लेना है, मैं फिर रिपीट करता हूँ, 18 का लेना है, तो आप क्या करो, इसको 3 digits में चन्वर्ट कने के लिए, एक 0 देखो अब आपको क्या दिखना है में कॉलम में क्या देखना आपको 18 देखना है में कॉलम में आओ 18 का है दिख रहा है यहां से एक तावा पाट आ रहा है आपका झाल ठीक है बच्चे यह देखिए वैल इस दिख रही है आपके फॉन में लैटप पर हाँ दिख रही हूंगे लाइक आपके पात है 14 है 2 डिजिट है तो एक काम करो 3 डिजिट आपके पास में मिनिममम चाहिए चाहिए तो पॉंट आपके 0 ले लो 14 पर 0 देखना है आपको बहुत सिंपल है 14 और यह पर 0 क्लेरे बच्चे बासिजमा है आपको 14 पर 0 क्या है 1461 क्या आपके पास में 1461 1461 क्लिर है अब बस वहीं काम करना था पुछ treatments कितने हैं आपके पास में इसके पास में तो डिजिट सने हैं यहाँ पे इसका फर्क पड़ जागा डिजिट सक में और कुछ फर्क नहीं पड़ना टू डिजिट से आपका तो इसमें से आप एक कम कर दो तो कितना बचेगा आपका एक इसको लिखोगे 1.1461 इस वार यह आपका आंसर है ठीक है अब नेक्स टू आप करके दिखाएं जड़ा डन देखो लॉग 18 है बचे तो फरस्ट आप इस टू डिजिट को आपको त्री डिजिट में कनवर्ट करना है अब 18 पर आपको 0 देख रहा है तरन 18 पर आपका 0 2553 2553 और आपको पता है कितने डिजिट से हैं 2 डिजिट से हैं इसमें माइनस बन करोगे तो आपके पास में क्या हैगा 1 20 है इसको थ्री डिजिट में एक्सप्रेस करोगे 220.0 अब 20 पर 0 देख लेना है आपने आपके पास में क्या है 3010 3010 अब तू डिजिट से हैं जिसमें से आपको 1 माइनस कर देना है तो आपके पास में 1 बचेगा देन 1 पॉइंट इस यह आपका अंसर है इस लिए बचे यह क्या कर रहे है अब बच्चे नेस्ट कोश्चन आगर आपके पास में सिंगल डिजिट में कोश्चन आए अगर सिंगल डिजिट में आ जाए तो क्या करोगे सवाल यह है ना मैं देखो मैं हर केस आपको बता रहा हूँ यह नहीं कि सरफ एक केस आपको डिस्कुस किया और फिर आगे सवाल अलग अलग आए तो आप फस गए ऐसा नहीं है यहाँ पर देखो बच्चे आप लॉग टेबल कैसे देखो गया आप जैसे कि आपके लॉग वन है तो फस्ट और मिनिम्म कितने डिजिट के रिक्वाइरमेंट है आपको त्री डिजिट तो कैसे लिखोगे वन के बाद पॉइंट लागे दो जीरो ले लो तीन डिजिट के ल है जीरो इसकी वैल्यु आहिए ठीक है ए जलिए और आपको बस यह अंसर नहीं है क्योंकि कि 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 अच्किन डेख्याय Black देखो इसमें से माइनस एक करो तो क्या एगा जीरो तो इसमें से आपके पास है पॉइंट से पहले जीरो तो बेसिकिल इसका आंसर जीरो ही आया ठीक है, क्लियर है सब्सक्राइब आया आपको बच्चे अब लॉग इसको अठाते है आपको वैलु देखनी है लॉग तो यह 2 एक डिजिट है इसको minimum 3 डिजिट चीए तो 0 और 0 तो 20 पे 0 देख लो आप क्या है तो 20 पे 0 तो 3010 और कितने डिजिट है यह यह आपका 1 डिजिट है तो minus 1 करेंगे तो 0 तो 0.something आपका answer आएगा 0.3010 clear है अब log 3 की value कैसे देखोगे आप आपको संज में आ गया clear है बच्चे कर लोगे अब log 3 log 3 की value तो 3 है इसको minimum 3 डिजिट में convert करना है तो 30 पे 0 देख लो आप तो 30 पे 0 this one 4 7 7 1 4 7 7 1 कितने डिजिट से यह यह 1 डिजिट है minus 1 कर दो तो क्यों जाएगा 0 तो 0.10 तो यह इसका answer है clear है बच्चे सुझना आगे आपको quit out चलो अब next पे जाते हैं अब बच्चे कर five डिजिट में आ जाए क्योंकि आपको पता कि maximum four डिजिट ही अब क्या कर सकते है maximum four डिजिट ही देख सकते हैं बट आपके पास अगर सवाल five डिजिट में आ जाए तो कैसे होगा मैं आपको हर सिखा रहा हूं लोग का इसके बाद फिर मैं आपको एंटी लॉग का सिखाऊंगा तो आपको लॉग और एंटी लॉग दोनों देखने आपको अच्छे से आ जाएंगे ठीक है पहला आप ये सीख लीजिए फाइव डिजिट में हो तो कुछ नहीं है आपके पास में कोशन क्या है वैसे लिए मैं प्लिक देता हूं दुबार से लॉग वन टू थ्री फोर सिक्स चिक है आपको फोर डिजिट ही कंसीडर करना है इस वन ए डिजिट को छोड़ दो भूल दो भूल जाओ लेकिन ऐसे नही अचा हूँ यह क्या है यह ग्रेटें धन फाइव है न हमिताफ से कंपेर करेंगे तो यह जो लास्ट विजिट आपका उसका आपका एक बढ़ जायेगा फिर अग्रेड दिन फाइब फाइव या ग्रेड डिदें 5 है फाइव यह तब भी बढ़ जाएगा अम चशचे तो अब आप इस question को ऐसे लिख लो, question को modify कर लो, log 1, 2, 3, इसमें एक add कर तो 5, गर 3, 2 होता नहीं, यहाँ पर 4 होता, तो मैं इसको avoid ही कर देता, simple सा repeat कर देता, एक जब बढ़ेगा, जब आपका fifth digit जो है, greater than 5 है, अब बस वही काम करना है आपको, आपको क्या काम करना है, आपक पर आपको 3 बजाना है, 08, double 9, 08, double 9, clear है बच्चे, सुझमा है आपको, कोई doubt, clear है, देख लो पहले, कोई doubt है तो पूछो, हैंज, इसका है status reviews, ठीक है बच्चे, clear है, अब बस आपको क्या करना है, simply, कितने कर लिया आपने, अब आपको ये three ली लीना आपने, आपको five लीना है, five किसमे लोगे आप, same, इस पे जाओगे, five, ठीक है, तो क्या है, 17, then इस पे 17 आप add करोगे, तो आपके उसे 9 और 7, 12, 1, 10 और 11, और 1, 9, 30, ये आपका, ठीक है, अब बताओ, बच्चे, आपके पास पे कितने digits थे, इस question में देखके अदाओगे, कितने digits थे, question में देखके अदाओगे, तो आपके पास पे कितने digits थे, total, आपके पास थे, five digits थे, तो यहाँ पे कितने digits थे, five digits थे, उसमें से minus one करोगे, तो कितने digits बच्चे हैं, इस फोर, तो point लगा करके four, this one, ये आपका correct answer है, तो four point zero nine one six, ठीके बच्चे, clear है, कोई doubt किसी बच्चे को, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अभी तक लोग टेबल देखना आ रहा है, सोंझ में आ रहा है, मैं बड़ा आरान तसलिए से पड़ा रहा हूँ, अब आपके बच्चे में लोग टेबल कैसे देखेंगे, मैं एक करवाँग सीच को, ठीक है, आप सिंपल लिखें, one, two, six, three, पहले आप फिलाल, decimal का वोइड करो, वही काम करो, main column में 12 चेक करो, this one, and उसके बाद आपका difference में six चेक करो, difference में six, one, double, zero, four, one, double, zero, four, अब आपका mean difference में आपको three चेक करने से, three पे, this one, ten, अब क्या करो, इसको 10 को, इसको एड करो, आप तक तो आपको पास में speed आ जाने चाहिए, 4, 1, 0, 1, clear है, अब बस जाब डिजिट कितने है, उसका खेल है, इसमें देखो, डिजिट कितने है, इ पॉइंट से पहले कितने डिजिट है, ये two डिजिट है, four डिजिट मत लिजीगा, two डिजिट है, तो इसमें minus one करेंगे, तो क्या आपका, one, उसको आप क्या लिखोगे, one point is, ये answer है, उमीद करता हूँ, आपको सौन में आ गया, तो पहले point अबड करके, normally अपने figure calculate कर लिया है, clear है, बच्चे, one zero, one four, इसका answer है, लेकिन उसके बाद वो डिजिट को counting में पहले, चार डिजिट आ रहा था, बड़ डिजिट है, दो डिजिट का तो, डिजिट से पहले कितने डिजिट है, two डिजिट है, minus one करके, आपको one लिखना है, ये आपको, three point something नहीं लिखना है, ठीक है, बच्चे, done, बड़ एक कुशियों करवाजता हूँ, इसमें, two nine six point two है, तो first of all आप mean column में जाए, 29 में, तो 29 आपका ये है, उसके बाद आपका six पे जाएंगे, तो zero, one, two, three, four, five, six, four, seven, one, three, four, seven, one, three, उसके बाद आप mean difference में जाएंगे, तो mean difference आपका two है, तो same, one, two, तो क्या है आपका two पे, three, then इसको आप add करें, तो four, seven, one, six, यहाँ गया बच्चे, ठीक है न, add करोगे, अब आप देखो कितने digits हैं यहाँ पर, point से पहले, तो point से पहले आप digit count करोगे, तो आपको three digits है, कित है, अब expedition, आप मैं कर सकता हूँ आप से कि, आप इस question को easily tackle कर सकते हो, आपको इसका two digit में कैसे करेंगे, बचे क्या होगे इसमे, single digit में कैसे करेंगे, क्या होगे इसमे, आप इसको क्या लोगे, आपके पासे one point three है न, आप minimum three digits है, तो zero ले लो न, क्या दिकत है point क्यों, अब minus एक कर दो, तो क्या जागा, zero, तो zero point आपके पास में यह answer आ गया, clear है, सब्सक्राइब है, बच्चे, कोई doubt, हाँ जी, clear है, आप सारी values आप निगा सकते हो, यह देख रहूँ, इस कोशियों करना है आपको, तो first of all, आपको, लोगे कैस को log zero point zero zero four eight, यह क्या आपका फिर्ट वाला, one है न, five या five से greater नहीं है, तो इस पर कोई impact नहीं आएगा, clear है, बच्चे, तो आप basically values किसके देखोगे आप, आप value देखोगे basically 48, अभी मेरे पर log table में 48 नहीं है यहाँ पर, तो थोड़ी, अब मैं इसको book भी नहीं है, मैं इसमें देख करके value होता था, चीक है, तो basically क्या करना था मुझे, ऐसे यह पूरा आपका 99 तक आपका रहे गाई है, चीक है, तो 48 पे आपने देखना था value, बस, और इसके आगे आपको एक zero और consider कर लेना था, क्योंकि तो 48 ही है न, ठीक है बच्चे, पॉइंट को अवोइड कर रहे हैं, पॉइंट को अवोइड कर रहे हैं तो आपके पास है 48 और 0 तो 48 पे 0 देख लेना था आपको, क्लेर है बच्चे, सुझ मैं आए आपको, और total कितने आपके पास में 0 है, 1, 2, 3, उतने आप क्या रहते हैं, बार लगाते हैं, अभी अब जो log table आगा न, तब उसमें करके दिखाऊंगा मैं आपको, चलो, anti-log, anti-log को एक question कर रहता हूं, बहुत easy है, उसके बाद, दो question कर लेंगा, anti-log के भी हम, clear है बच्चे, आप anti-log एक अलग चीज़ होता है, anti-log क्यों आता है, जब आपके पासे 1 upon log हो जाता है, आपको value निकालनी है, 1 upon log, 2, 3, 5, 4, इसको क्या बोलते हैं, anti-log हो गया यह, जा फिर log की power, minus 1, या फिर anti-log, 2, 3, 5, 4, तो anti-log का table है न, log table से अलग होता है, वो आपको anti-log table भी मिलता है, तो यहां पर लग कि आपको anti-log calculate करना है, तो first of all इसको देखते भी ऐसे ही जिसे पहले देखा था आपने, ठीक है, और कुछ questions भी आप से try करवाँगा, जिससे की log की calculation आपके better हो जाए, तो बच्चे मिलते हैं फिर next classes में, thank you, thank you so much.